Hello Everyone, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं class 12 Business Studies के Chapter 9 का पार्ट 2। इससे पहले मैं एक पार्ट ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ 9 चैप्टर का, जिसके अंदर हमने कि ये बिजनेस फाइनेंस या Financial Management होता क्या है, इसकी मीनिंग क्या है, इसका नेचर क्या है, ये पढ़ लिया था। और साथ ही साथ हमने एक एग्जाम्पल भी किया था पिछले वीडियो में, जिसमें ये लिखा हुआ था कि अगर 100 रुपये शेयर वाली एक कंपनी है जिसकी ऑथराइज्ड क्या कैपिटल क्या है, 100 शेयर, जो कि 100 रुपीज़ पर शेयर है, तो उसके हिसाब से उसकी टोटल शेयर कितनी थी, 10,000 थी। तो अगर इस शेयर की कॉस्ट 130 पर शेयर हो जाए, यानी जिसकी वजह से उसकी जो टोटल इनकम है, वो टोटल मनी है, वो 13,000 हो जाए, कंपनी की ऑथराइज्ड कैपिटल जो 13,000 हो जाए, या फिर अगर 90 की हो जाए तो उससे की वजह से जो उसको 1000 रुपये का नुकसान हो, यानी पहले केस में जो उसका प्लस 3000 हुआ और दूसरे केस में जो उसका माइनस का 1000 हुआ। ये होने के जो रीज़न है वो कितने हो सकते हैं, तो हमने इसके बारे में पढ़ा था कि इसके तीन वित्त निर्णय हो सकते हैं, तीन वित्त निर्णय पर निर्भर करता है। तो अब हम इन्हीं फाइनेंशियल डिसीजंस के बारे में पढ़ेंगे कि ये कौन से डिसीजन है जिनकी वजह से हमारी ये इनकम है ये बढ़ती या घटती है। तो ये तीन डिसीजन है। पहला है वित्त संबंधी निर्णय यानी फाइनेंस रिलेटेड डिसीजन, दूसरा है निवेश निर्णय यानी कि इन्वेस्टमेंट डिसीजन, और तीसरा है लाभांश निर्णय यानी कि डिविडेंड डिसीजन। जो वित्त संबंधी निर्णय होते हैं यानी फाइनेंस रिलेटेड निर्णय होते हैं, इसके दो पार्ट होते हैं। पहला होता है वित्तीय नियोजन यानी फाइनेंस प्लानिंग, और दूसरा होता है पूंजी ढांचा यानी कि कैपिटल स्ट्रक्चर। जबकि यहाँ पर जो निवेश निर्णय यानी कि इन्वेस्टमेंट डिसीजन दे रखा है, ये दो टाइप के हो जाते हैं। पहला जिसको हम लोग पूंजी बजटिंग भी कहते हैं यानी कि कैपिटल बजटिंग, स्थायी पूंजी निर्णय यानी फिक्स्ड कैपिटल से रिलेटेड डिसीजन, दूसरा कार्यशील पूंजी यानी वर्किंग कैपिटल से रिलेटेड डिसीजन। और अगर लाभांश यानी डिविडेंड की बात करें तो पहला होता है हमारा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लाभा, लाभांश यानी कि लाभांश का बंटवारा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिविडेंड, और नेक्स्ट होता है हमारा संचयित आय यानी कि एक्यूमुलेटेड इनकम। तो ये छह चीजें हैं जिनके बारे में हम तीन सेक्टर में छह चीजों के बारे में हम बात करते हैं। तो अभी हम सबसे पहले बात करेंगे वित्त संबंधी निर्णय की। तो चलिए इसकी बात करते हैं। देखिए ये निर्णय दो भागों में लिया जाता है, प्रथम पद और द्वितीय पद। पद यानी भाग भी बोल सकते हैं, स्टेप भी बोल सकते हो, पार्ट भी बोल सकते हो, ठीक है। तो जो फर्स्ट पार्ट है वो हमारा कौन सा है, वित्तीय नियोजन यानी कि फाइनेंशियल प्लानिंग। इस प्लानिंग के अंदर हमें सबसे पहले तो ये लगाना होता है कि भैया हमें कितने कोष का आवश्यकता है, यानी हमारा एक्सपेक्टेड फंड कितना होना चाहिए, हमारे लिए एक्सपेक्टेड नेसेसरी फंड कितना है, और दूसरा वो फंड हम इकट्ठा करने के लिए हमारे पास सोर्सेस कौन-कौन से हैं। पहला तो हमें कितने फंड की जरूरत है और दूसरा वो फंड हम कहाँ-कहाँ से इकट्ठा कर सकते हैं। तो हमारे पास जो स्रोत दे रखे हैं वो दो स्रोत दे रखे हैं, यानी जो सोर्सेज है वो दो है। एक है हमारा समता यानी पैरिटी भी बोलते हैं और इक्विटी भी बोलते हैं, तो पैरिटी या इक्विटी कोई भी वर्ड यूज कर सकते हैं। और दूसरा है ऋण यानी कि लोन।
अब जो हमारी इक्विटी या पैरिटी होती है उसे पहली चीज होती है हमारी समता अंश पूंजी यानी कि इक्विटी शेयर्स, जो कि आपने कंपनी के अंदर पढ़ा हुआ है। दूसरा होता है पूर्वाधिकारी अंश यानी कि आपका प्रेफरेंस शेयर, जो कि आपने कंपनी के ही चैप्टर में पढ़ा हुआ है। और देन होता है हमारी संचित आय यानी एक्यूमुलेटेड इनकम। ये तीन चीजें हमारे फाइनेंस के सोर्स होते हैं, किसके थ्रू, पैरिटी के अंदर या इक्विटी के अंदर। जबकि अगर ऋण के तौर पे हमें पैसा जमा करना पड़े तो हमारे लिए पहला होता है ऋण पत्र यानी कि डिबेंचर्स, जो कि अगला चैप्टर था कंपनी का, और दूसरा है ऋण यानी कि लोन। इनके थ्रू हम पैसा इकट्ठा कर सकते हैं। ये तो हो गए सोर्सेस, लेकिन तो फिर अगर सोर्स ये है तो पूंजी ढांचा जो है हमारा, जो कैपिटल स्ट्रक्चर है वो क्या डिसाइड करता है? कैपिटल स्ट्रक्चर ये बताता है कि भैया हमें पैसा कहाँ से कितना लेना है, यानी कि हमें इक्विटी से कितना पैसा लेना है और हमें लोन के थ्रू कितना पैसा लेना है। ये डिसीजन जो होता है ये हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर के अंदर आता है, और ये दोनों ही इसके अंदर आते हैं, यानी कि फाइनेंस प्लानिंग और कैपिटल स्ट्रक्चर ये दोनों किसके अंदर आते हैं, फाइनेंस रिलेशन रिलेटेड डिसीजन के अंदर आते हैं। ठीक है, तो अब प्रथम पद वित्तीय नियोजन जो होता है वो क्या होता है, यानी फर्स्ट स्टेप जो फाइनेंशियल प्लानिंग होती है उसके अंदर क्या होता है। व्यवसाय के लिए कोषों की आवश्यकता का अनुमान लगाने और कोषों के स्रोतों को निर्धारित करने की प्रक्रिया वित्तीय नियोजन कहलाती है। यानी finance planning can be described as as the as the sorry as the decision, sorry हाँ ये होगा डिसीजन होगा। Finance planning can be described as the decision of expected funds and to collect the sources और to decide the sources where the collection can be collected और the finance can be collected. यानी कि भैया पहले तो आप आवश्यकता का अनुमान लगाओ, यानी कि आपको कितने फंड की जरूरत है, नीड ऑफ फंड आप बताओ, नीड ऑफ फंड, ठीक है। और दूसरी आपको क्या बतानी है, कोषों के स्रोत की, भैया स्रोत क्या, सोर्सेस क्या है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, फाइनेंस प्लानिंग कहते हैं। इसके द्वारा यह सुनिश्चित किया जाता है कि अब अपने वायदे को पूरा करने तथा योजनाओं के अनुसार कार्य करने के लिए फर्म के पास पर्याप्त कोष उपलब्ध है। यानी फाइनेंस प्लानिंग ही वही चीज़ है जिसके थ्रू हमें ये पता होता है कि भैया कंपनी ने जो प्रोमिसेस किए हैं या कंपनी जो भी प्लानिंग कर रही है उसको पूरा करने के लिए उसके पास फंड जो है वो इनफ फंड है, जितना उसको चाहिए वो उतना इनफ फंड उसके पास है। अब ये वित्तीय नियोजन नहीं है, ये वित्तीय नियोजन है। पहली बात तो ये वित्तीय है। वित्तीय नियोजन वित्त के विभिन्न स्रोतों की जानकारी, सही स्रोत का चयन और वित्तीय योजनाओं और नीतियों का क्रियान्वयन से संबंधित होता है। यानी फाइनेंस प्लानिंग की अगर हम बात करते हैं तो इसके थ्रू हमें क्या होता है कि भैया हमारे जो डिफरेंट सोर्सेज है हमें उसकी इन्फॉर्मेशन लेनी होती है, उसमें से जो सही करेक्ट सोर्स है उसके उसको हमें चुनना होता है, choice of correct source. Then जो भी हमारी फाइनेंशियल प्लानिंग है, पॉलिसीज है, उसको सही से एग्जीक्यूट करना, ये सारी जो चीजें हैं, the activities related to the correct execution of collecting the information of different sources, choosing the correct source and planning policies are known as financial planning. ठीक है, तो वित्तीय नियोजन पहले से ही यह तय कर लेता है कि कितना व्यय किया जाना चाहिए, वह किस पर किया जाना चाहिए, यानी कहाँ खर्चा करना है, कितना खर्चा करना है, ये सारा हमारा फाइनेंशियल प्लानिंग के अंदर ही आ जाता है।
अब हम इसके बारे में आगे पढ़ते हैं तो हमारे लिए किस तरीके से ये बनाते हैं, हम सबसे पहले ये देखते हैं। तो पहले तो वित्तीय उद्देश्यों का निर्धारण करना कि सबसे पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा हमारे फाइनेंशियल गोल कौन कौन से हैं। दूसरा, वित्तीय नीति और नियमों का यानी रूल एंड रेगुलेशंस का निर्माण करना। देन वित्तीय आवश्यकता का पूर्वानुमान यानी एक्सपेक्टेड इनकम के बारे में हमें एक्सपेक्टेड नीडेड इनकम या एक्सपेक्टेड नीडेड फाइनेंस जो कह सकते हो आप कि भैया फ्यूचर के लिए आपको कितना चाहिए, उसके लिए हम क्या करते हैं, एक एक्सपेक्टेड लगाते हैं, एक आइडिया लगाते हैं, ठीक है। देन डिफरेंट सोर्सेस को जनरेट करना, different source of finance. Then उसमें से जो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन वाला या बेस्ट सोर्स है, बेस्ट ऑप्शन है, उसको चुनना। एंड देन वित्तीय योजना और नियोजन यानी प्लानिंग का और पॉलिसीज को एग्जीक्यूट करना। ये सारा काम हमारा किसके अंदर आता है, फाइन सॉरी फाइनेंस प्लानिंग के अंदर ये सारा काम हमारा आता है, ठीक है। अब एक और चीज है, वित्तीय नियोजन में अल्पकालीन एवं दीर्घकालीन दोनों ही योजनाएं शामिल होती है। प्राय अल्पकालीन वित्तीय नियोजन वार्षिक बजट के रूप में और दीर्घकालीन नियोजन पूंजीगत बजट के रूप में होती है। यानी कि हमारे पास शॉर्ट टर्म प्लानिंग भी होती है, लॉन्ग टर्म प्लानिंग भी होती है। जो शॉर्ट टर्म प्लानिंग होती है उसे हम लोग ईयरली बजट के रूप में दिखाते हैं और जो लॉन्ग टर्म प्लानिंग होती है उसे हम लोग कैपिटल बजट के रूप में दिखाते हैं। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा ये पूरा कि प्रथम पद वित्तीय नियोजन क्या होता है। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है तो आप you are very free to ask, आप comment box में अपने क्वेश्चंस डालिए, मैं आपको आंसर करूंगा। और कोई भी अदर डाउट आता है तो प्लीज़ आप मुझसे पूछ सकते हैं। And thank you for your time. जल्दी मैं थर्ड पार्ट के साथ आता हूँ जिसके हम लोग वित्तीय नियोजन के महत्व के बारे में पढ़ेंगे। ओके, चलिए।